हेलो फ्रेंड्स तो आप सबको पता होगा कि हमारे गेम से इंक्यूबेटर और डायमंड रॉयल दोनों ही खत्म होने वाला है। एक जून को हमारा इंक्यूबेटर सेक्शन पूरी तरह से हट जाएगा गेम के अंदर से और बचे हुए ब्लूप्रिंट और एवोल्यूशन स्टोन का क्या होगा तो उसके लिए एक EXCHANGE EVENT हमारे गेम के अंदर आने वाला है। आप लोग सिंपली जाइए न्यूज़ सेक्शन में और न्यूज़ सेक्शन में जाने के बाद चेंजेस टू लक रॉयल, इसमें आपको जाना है। तो यहाँ पे आप लोग पहले देख सकते हो diamond royale, there will be a new season start one June to ten August, यानी एक जून से हमारा एक और डायमंड रॉयल आएगा, वो हमारा लास्ट डायमंड रॉयल होने वाला है। और इंक्यूबेटर में 17 मई से 13 जून के बीच एक बहुत ही तगड़ा EXCHANGE EVENT आएगा, जिसमें आप लोग इंक्यूबेटर वाउचर्स, ब्लूप्रिंट और एवोल्यूशन स्टोन को एक्सचेंज करके अदर रिवॉर्ड ले सकते हो। और कौन-कौन से रिवॉर्ड होंगे, कुछ इस तरह का इवेंट आप लोग के गेम के अंदर आएगा, EXCHANGE EVENT, जिसमें आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे नौ नौ EVO STONE से आप लोग को इमोट और बहुत ही तगड़ी तगड़ी गन स्किन बंडल्स मिल रहे हैं। लेकिन हो सकता है हमारे इंडिया सर्वर में रिवॉर्ड कुछ अलग हो, लेकिन इवेंट कुछ इसी तरह का आप लोग के सामने आएगा, जिसमें आप लोग अपने बचे हुए ब्लूप्रिंट, पुराने ब्लूप्रिंट अगर आपके पास हैं और EVO STONE हैं तो आप लोग उनको एक्सचेंज करके तगड़े तगड़े रिवॉर्ड ले सकते हो। तो दोस्तों अभी अगर आपके पास जो EVO STONE और ब्लूप्रिंट अगर हैं आपके पास, देख सकते हैं आप लोग मेरे पास 20 EVO STONE और एक ब्लूप्रिंट है, तो मैं इसको बचा के रखूंगा। 17 मई को इवेंट आएगा हमारे गेम के अंदर, उसमें जब देखूंगा कि कोई तगड़ा रिवॉर्ड मिल रहा है तो मैं ये बंडल नहीं लूंगा और तगड़े तगड़े रिवॉर्ड वहां से ले लूंगा। तो मेरे पास बहुत सारे EVO STONE है, आपके पास कितने ब्लूप्रिंट और कितने EVO STONE है कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye bye, take.